नमस्कार and welcome you all world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently हमारे देश के पीएम ने यूनाइटेड नेशंस के चीफ एंटोनियो गुतरस को डायरेक्टली ये कह दिया कि मुझे न्याय चाहिए भारतीय सोल्जर्स के लिए जो UN peacekeepers, Indian peacekeepers पे अटैक हुआ है Congo पर, इस पर स्पीडी जस्टिस, तेजी से जस्टिस इंश्योर करिए। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि रिसेंटली इंडियन पीस कीपर्स पे, एक्चुअली UN पीस कीपर्स पे अटैक क्यों हुआ है इन Congo. यहाँ पर आप देख पाओगे ये, अ, फोटो है बीएसएफ के उन दो जवानों की जो Congo में सर्विस देते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए। तो डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को इन डेप्थ के यहाँ पर हुआ क्या है, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि आईएनएस विक्रांत, ये आजकल काफी news में है, इसको एक्चुअली भारत के किस शिपयार्ड ने कंस्ट्रक्ट किया है? ये है यहाँ पे आपकी option, Cochin, Mazagon, Garden Reach या फिर हिंदुस्तान शिपयार्ड। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ सबसे पहली बात तो बेसिक्स, यूनाइटेड नेशंस के दुनिया भर में आज के समय चल रहे हैं बारह peacekeeping missions. इन peacekeeping missions में UN ये कहता है कि यहाँ पर डिस्प्यूट चल रहा है, हमें इंटरवेंशन करनी होगी, और फिर UN अपने सोल्जर्स भेजता है। टोटल UN के आज के समय नब्बे हज़ार के आसपास सोल्जर्स डिप्लॉयड हैं इन बारह peacekeeping missions में। ये peacekeeping missions कहाँ कहाँ पे हैं? यहाँ पर आप देख पाओगे ज़्यादातर peacekeeping missions आपको मिलेंगे अफ्रीका और मिडल ईस्ट में। एक वैसे peacekeeping mission इन्होंने ओपन कर रखा है कश्मीर के डिस्प्यूट को लेकर, मगर यहाँ पर कोई UN पीस कीपर्स डिप्लॉयड नहीं है, बस UN पीस कीपिंग का एक ऑफिस आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पर आप कहोगे अच्छा ठीक है, तो यूनाइटेड नेशंस के पास आज के समय लगभग नाइन्टी थाउजेंड पीस कीपर्स हैं। तो ये पीस कीपर्स आते कहाँ से हैं? देखिए ये सोल्जर्स होते हैं वेरियस कंट्रीज के, और दुनिया भर के देश अपना कंट्रीब्यूशन करते हैं UN peacekeeping mission की तरफ अपने सोल्जर्स भेजकर। फॉर एग्जांपल बांग्लादेश भेजता है सबसे ज्यादा soldiers UN peacekeeping missions में। नंबर दो पे है नेपाल, जी हाँ, इंडिया नंबर तीन पे आता है। इंडिया ने टोटल पांच हजार चार सौ के आसपास जो सोल्जर्स हैं ये भेजे हैं UN में। हालांकि आपके लिए ये भी जानना जरूरी है कि इवन दो बांग्लादेश बहुत से सोल्जर्स भेजता है peacekeeping missions में, रिसेंटली दुनिया भर से आवाजें उठी हैं कि बांग्लादेश का एक यूनिट है आर ए बी के नाम से, ये लोग भी काफी बार UN के peacekeeping mission में सर्विस करते हैं, तो इनको बैन कर देना चाहिए क्योंकि रिसेंटली यूएसए ने आर ए बी पे लगा रखे हैं सैंक्शंस। तो खैर ये अलग कहानी है, मैं आपको बस एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा था। अब हम आते हैं Congo पर। Congo में रिसेंटली क्या हुआ, जैसे मैंने आपको मैप में दिखाया, Congo में भी UN पीस कीपर्स डिप्लॉयड है। रीजन इसका बहुत ही सिंपल है, Congo की सरकार अपने देश को संभाल नहीं रही, इनका बहुत सारा एरिया है, वहाँ पे कभी इस्लामिक स्टेट, कभी कोई इनका कोई रेबेल ग्रुप, कोई ना कोई अटैक करता रहता है, और सिंस इनकी सरकार असफल है अपनी ज़मीन को संभालने के लिए, तो इन्होंने UN peacekeeping mission के अंडर UN के सोल्जर्स को बुलाया, पीस कीपर्स को बुलाया, और इन पीस कीपर्स का काम यह है कि शांति बनी रहे, लोग एक दूसरे पे अटैक ना करें और वायलेंस ना हो। अब यहाँ पर आप कहोगे मगर ये कैसे हो सकता है कि Congo की सरकार के पास इतना पैसा भी नहीं है कि अपनी खुद की धरती पे कंट्रोल कर पाए। देखिए Congo दुनिया के जो पांच सबसे गरीब देश आते हैं ना, उनमें से एक है Congo, और UN के हिसाब से एक्सट्रीम पावर्टी यहाँ पर एग्जिस्ट करती है। तो UN पीस कीपर्स यहाँ पर बहुत ही लंबे समय से डिप्लॉयड है। मगर रिसेंटली हमने ये देखा है कि लोग ना अब UN पीस कीपर्स को लेकर इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर नहीं रहे। और अब रिसेंटली क्या हुआ कि कई जो सिविलियंस हैं उन्होंने एक ग्रुप सा बना लिया और प्रोटेस्ट किया UN पीस कीपर्स के अगेंस्ट कि तुम लोग यहाँ से जाओ, तुमसे ये एरिया संभल नहीं रहा। अब ये प्रोटेस्ट एक टाइम पर इतने बढ़ गए कि तीन पीस कीपर्स यहाँ पर मारे गए और बारह सिविलियंस की भी यहाँ पर मौत हुई। ऑफ कोर्स पीस कीपर्स ने भी अपने सेल्फ डिफेंस में यहाँ पर काम किया और बारह सिविलियंस यहाँ पे मारे गए। अब यहाँ पे आप कहोगे अचानक से जो लोग हैं ये UN पीस कीपर्स को अटैक क्यों कर रहे हैं? देखिए अटैक इसलिए कर रहे हैं क्योंकि फ्रस्ट्रेशन यहाँ पर बला की है। लगातार इन सिविलियंस पे एक ग्रुप अटैक करता रहता है जिसका नाम है M twenty three. UN peace keepers इस ग्रुप को रोक नहीं पाते, तो यहाँ पे जो लोग हैं वो चाहते हैं कि UN पीस कीपर्स यहाँ से बाहर निकले और लोग खुद ही एक अपनी फोर्स बना दें एम ट्वेंटी थ्री रिबेल ग्रुप के अगेंस्ट। तो सिचुएशन देखिए Congo में बहुत ज़्यादा मुश्किल है UN पीस कीपर्स के लिए, क्योंकि कई ग्रुप्स हैं वो लगातार पीस कीपर्स पे अटैक करते हैं। फिर जो आम जनता है वो भी तंग आ चुकी है पीस कीपर से, वो भी कह रहे हैं कि तुम बाहर के सोल्जर्स हो, UN के सोल्जर्स हो, यहाँ पर क्यों आए हो, तुम यहाँ से निकलो। तो सिंस सिचुएशन इतनी डिफिकल्ट है यहाँ पर, तो लगातार थोड़े बहुत प्रोटेस्ट होते रहते हैं। रिसेंट जो प्रोटेस्ट था ये बहुत वायलेंट हो गया। अब आप यहाँ पर पूछोगे जो तीन पीस कीपर्स यहाँ पे मारे गए इनमें से दो तो इंडिया के हैं, एक कहाँ का है? देखिए एक और पीस कीपर है यहाँ पर, ये मोरक्को देश का है, और बाकी बताया जा रहा है कि कई और देशों के जो पीस कीपर्स थे वो यहाँ पे इंजर्ड भी हुए हैं। तो अब PM Modi ने एंटोनियो गुतरस को ये कहा है कि देखिए हमने अपने हजारों सोल्जर्स आपकी कमांड के अंडर डिप्लॉय करवाए हैं अफ्रीका में, साउथ अमेरिका में और जगह, इनकी जो सेफ्टी की जिम्मेदारी है ये भी आप पे आती है। अब UN के चीफ ने कहा कि बिल्कुल जिन लोगों ने भी UN पीस कीपर्स पे अटैक किया, सिविलियंस ही थे, इन पे कार्रवाई होगी, एक्शन लिया जाएगा। अब आप यहाँ पर पूछोगे एंटोनियो गुतरस क्या करेंगे? ये देखो प्रेशर डालेंगे Congo की सरकार पे कि ग्राउंड लेवल पर चेक करो वो कौन लोग थे जिन्होंने प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज करवाए UN पीस कीपर्स के अगेंस्ट, क्योंकि अगर ऐसे प्रोटेस्ट होते रहते हैं तो Congo में पीस कीपर्स सेव नहीं रह पाएंगे। हजारों UN पीस कीपर्स आज के समय हैं, वो लोग अपना काम प्रॉपरली कर नहीं पाएंगे अगर सिविलियंस इस तरीके से बर्ताव करेंगे। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन होगा कि क्या Congo की सरकार इसमें कुछ कर पाएगी? देखिए चांसेस कम लग रहे हैं, क्योंकि अगेन जैसे मैंने आपको बताया Congo बहुत ज़रा गरीब देश है, इनकी सरकार के पास पैसा नहीं है, अपने देश पे कंट्रोल नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है इन द फ्यूचर Congo टूट के बिखर भी सकता है, it can very much happen. और मेरे हिसाब से अगर लॉन्ग टर्म सोल्यूशन निकालना है UN पीस कीपर्स की सेफ्टी का, तो इंपॉर्टेंट ये है कि पहली बात तो UN पीस कीपर्स का जो नंबर है ना, ये हम बढ़ाएं। आप खुद सोच कर देखिए, 87,000, 90,000, दुनिया भर में इतने सारे इलाके हैं, इतने सारे रीजन हैं, यहाँ पर पीस कायम करने के लिए ये नंबर्स बहुत कम है। मेरे हिसाब से UN peace keepers at least होने चाहिए 2 लाख। और ये नंबर पूरा कौन करेगा? इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान नहीं। यहाँ पर नीड ये है कि यूरोपियाई देश सामने आए, ये लोग अपनी पार्टिसिपेशन बढ़ाएं, क्योंकि अभी देखो इशू ये है, यूरोपियन कंट्रीज, यूएस, ये ना के बराबर सोल्जर्स भेजते हैं यूएन पीस कीपर्स में। जबकि इंटरेस्टिंग बात देखो, जब भी यूएन पीस कीपर्स में किताब छपेगी, कोई डॉक्यूमेंट्री बनेगी, आपको सारे यूएन पीस कीपर्स ये लोग दिखाएंगे ब्लॉन्ड नीली आंखों वाले, कि जैसे कि यूएस और यूरोप ये दुनिया भर में शांति कायम कर रहे हैं, जबकि रियलिटी ये है कि UN peace keeping force South Asia चला रहा है, साउथ एशिया चला रहा है, साउथ ईस्ट एशिया चला रहा है। चाइना ने भी अपनी जो पार्टिसिपेशन है काफ़ी कम कर दी है। तो we need a stronger peace keeping force. अगर विकसित कंट्रीज अपने सोल्जर्स को ऐसे मिशन पे नहीं भेजना चाहते तो in the end UN and world peace will suffer. Now वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि आईएनएस विक्रांत को किस शिपयार्ड ने कंस्ट्रक्ट किया है। तो सही उत्तर यहाँ पे है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। यहाँ पे आप देख पाओगे 28 जुलाई, ये है वो हिस्टोरिक डे जब कोचिन शिपयार्ड ने डिलीवर कर दिया है इंडिया का पहला indigenously made aircraft carrier INS Vikrant to the Indian Navy. तो याद रखिएगा ये काफी हद तक news में था। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप परचेज कर सकते हैं इनके कोर्सेज फ्रॉम Unacademy. सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेंगे link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर एसएससी, क्लिक करिए एसएससी के लिंक पर और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पे कोड डालो PD10 and the prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.